वेल दोस्तों दोस्तों wall putty का आखिर खर्चा कितना होता है इस वक्त दोस्तों, करंट टाइम में, इस टाइम में अगर हम लोग अपनी घर पर wall putty करेंगे तो wall putty का आखिर कॉस्ट कितना आएगा। इस मतलब wall putty का कॉस्ट देख के दोस्तों शर्मा जी अपने घर पर wall putty नहीं किया, फिर बाद में उसे पता चला कि भैया wall putty का कॉस्ट इतना नहीं होता है जितना लोग बताता है दोस्तों। इसलिए आज इस वीडियो में आपको सिर्फ एक रूम का wall putty करने का कितना खर्च आएगा वो दोस्तों डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे। और इस वीडियो देखने के बाद दोस्तों आप अपने घर का पूरा एरिया का दोस्तों wall putty कितना लगेगा आप खुद ही निकाल सकेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर एक रूम का कॉस्ट निकल गया तो पूरे घर का कॉस्ट निकल जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों एक 10 बाई 10 यानी कि 10 इंटू टेन हमारा रूम है। नॉर्मली दोस्तों पूरे इंडिया में 10 बाई 10 का ही रूम होता है, है ना। अब 10 बाई 10 अगर जो रूम है उसको अगर जोड़ेंगे तो लगभग दोस्तों 500 स्क्वायर फीट आपका जो पूरा घर है, एक कमरा है, 500 स्क्वायर फीट आएगा। अब उसमें से दोस्तों हमारा जो दरवाजा है, खिड़की है, विंडो है, तो उसमें हम लोग 50 को घटा देंगे, यानी कि 50 माइनस कर देंगे 500 में से, तो टोटल दोस्तों हमारा कुल आएगा 450 स्क्वायर फीट हमारा एक रूम होता है दोस्तों। ये लगभग पूरे इंडिया में इस तरह से होता है कि साढ़े चार सौ स्क्वायर फीट एक रूम का मेजरमेंट होता है दोस्तों। अब सवाल है, हमारा एक रूम है 450 स्क्वायर फीट, तो भैया 450 स्क्वायर फीट रूम को wall putty करने की खर्चा कितना आएगा? तो सीधे भाषा दोस्तों आपको मैं बता दूं कि नॉर्मली अगर पूरे इंडिया को अगर आप लोग किसी भी पेंटर को पकड़ लेंगे जो प्रोफेशनल पेंटर है, वो भी दोस्तों आपको बता देगा कि नॉर्मली एक, एक किलो wall putty का अगर आप लोग डबल कोट करेंगे, एक किलो wall putty से डबल कोट करेंगे तो दोस्तों लगभग 12 से लेकर 15 स्क्वायर फीट आपका वॉल कवर हो जाएगा। अब भैया आप अगर बहुत ही ज़्यादा अनप्रोफेशनल पेंटर से पेंट कराएंगे, wall putty करेंगे, तो उन्हें घंटा तक नहीं मालूम है कि wall putty का थिकनेस यानी कि मोटाई कितना करेंगे। वो मोटाई के चक्कर में दोस्तों जहां 50 किलो की जरूरत है वहां डेढ़ कुंटल लगा देता है, डेढ़ सौ किलो लगा देता है। तो इस तरह से नहीं दोस्तों, आप अगर समझेंगे, लॉजिक को अगर पकड़ेंगे तो बिल्कुल भैया आपको भी समझ में आ जाएगा। एक किलो wall putty में क्लियर दोस्तों 12 से लेकर 15 स्क्वायर फीट आपका वॉल कवर देगा। अब दोस्तों हमारा एक कमरा कितना का था? 450 स्क्वायर फीट हमारा एक रूम का था, है ना। तो अगर 12 से लेकर 15 स्क्वायर फीट हमारा अगर एक किलो में कवर देता है तो हम लोग 12 को मान के चले दोस्तों, कमी को मान के चले, तो एक किलो में अगर 12 स्क्वायर फीट हमारा wall putty कवर देगा तो साढ़े चार सौ हमारा जो रूम है 450 स्क्वायर फीट रूम का अगर 12 से भाग करेंगे तो सैंतीस पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े सैंतीस किलो, thirty seven point five, साढ़े सैंतीस किलो हमारा एक रूम वॉल पुट्टी करने का इतना ही आएगा। आप कहेंगे कि भैया इतना कम, जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग प्रोफेशनल पेंटर से पेंट करेंगे और जो आपका वॉल पुट्टी का थिकनेस अगर डेढ़ एम एम तक ही रखेंगे तो लगभग दोस्तों साढ़े सैंतीस किलो यानी कि हम लोग ढाई किलो और जोड़ देंगे तो 40 किलो मान के चले दोस्तों, 40 किलो से ज़्यादा भैया नहीं लगेगा। और अगर 40 किलो से ज़्यादा लगता है तो समझ लेना पेंटर में कुछ गड़बड़ है, क्योंकि वो अनप्रोफेशनल पेंटर है। तो क्लियर हिसाब दोस्तों, हमारा एक रूम साढ़े चार सौ स्क्वायर फीट, बारह से लेकर पंद्रह स्क्वायर फीट एक किलो का, तो हमारा 40 किलो यानी कि एक बैग वॉल पुट्टी से भैया हमारा पूरा जो रूम है वो कवर हो चुका है। अब समझने वाली बात यह है, बारीकी से समझना दोस्तों। और अंत में वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को हमारा सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल कर लेना और लाइक भी करके जाना। तो कितना दोस्तों, 40 किलो हमारा लग, लगता है एक रूम वॉल पुट्टी करने में। अब सवाल है कि 40 किलो का आखिर कॉस्ट कितना है, क्या 40 किलो वॉल पुट्टी का बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट होता है? तो सिंपल भाषा में आप लोग किसी भी, अगर आप लोग नेरोलेक का putty खरीदेंगे तो लगभग दोस्तों 800 रुपया, या फिर जेके का बिरला का आप लोग किसी भी वॉल पुट्टी का लगभग दोस्तों 800 रुपया मान के चले, 800 रुपया में आपको 40 किलो वॉल पुट्टी मिल जाएगा दोस्तों। तो एक रूम में हमारा सिर्फ 40 किलो वॉल पुट्टी लगेगा, जिसका कॉस्ट है सिर्फ 800 रुपया। तो हमारा पूरा झमेला खत्म दोस्तों। एक रूम में अंत में हमें वॉल पुट्टी करने का सिर्फ हमारा 800 रुपया का दोस्तों खर्चा आता है, बहुत ही ज़्यादा नहीं दोस्तों। 800 रुपया में आपका एक रूम पूरा कवर हो जाएगा इस टाइम। अब सवाल है कि भैया ये तो था हमारा जो वॉल पुट्टी है उसका कॉस्ट, अब लेबर का कॉस्ट कितना है? तो लेबर का कॉस्ट दोस्तों पूरे इंडिया में लगभग वॉल पुट्टी करने का जो कॉस्ट है 6 से लेकर 7 रुपया सिर्फ वॉल पुट्टी का। आप लोग विदाउट वॉल प्राइमर को अगर जोड़ेंगे तो नहीं चलेगा, पेंट को नहीं चलेगा। सिर्फ इस वीडियो में दोस्तों हम लोग वॉल पुट्टी के बारे में बात कर रहा है। तो 6 से लेकर 7 रुपया स्क्वायर फीट में आपका वॉल पुट्टी करके चला जाएगा लेबर दोस्तों, जो आपका मिस्त्री है putty का, है ना। तो हम लोग 6 रुपया मान के चले, तो 6 को अगर साढ़े चार सौ स्क्वायर फीट रूम में अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो 2700 रुपया आएगा दोस्तों। एक रूम जो हमारा एक रूम है साढ़े चार सौ स्क्वायर फीट, उसको लेबर खर्चा आएगा putty लगाने का कितना दोस्तों, 2700 रुपया।
तो ये हमारा निकल गया दोस्तों लेबर का दो हज़ार सात सौ रुपया। और हमारा putty दोस्तों कितना लगता है, सिर्फ आठ सौ रुपया। तो आठ और सत्ताईस इसको अगर हम लोग जोड़ेंगे दोस्तों, लेबर को और wall putty को अगर जोड़ देंगे तो तीन हज़ार पाँच सौ रुपया हमारा खर्चा आता है दोस्तों wall putty का। आप लोग दोस्तों इसी चीज़ को बहुत कहीं कहीं मैंने शुरुआत में बताया कि भैया शर्मा जी को मालूम ही नहीं है कि wall putty का कॉस्ट कितना आता है और इसी चक्कर में उन्होंने wall putty को छोड़ दिया। तो हमारा पैंतीस सौ रुपया लगता है दोस्तों एक रूम wall putty करने का, सिर्फ तीन हज़ार पाँच सौ रुपया नहीं। लेकिन दोस्तों किसी किसी जगह में या फिर हमारे वीडियो पर बहुत ज़्यादा कमेंट आता है कि wall putty करने से पहले क्या हमें वॉल प्राइमर लगाना जरूरी है कि नहीं। तो दोस्तों ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, आप अगर चाहे तो लगा सकता है। यहाँ तक कि आप लोग किसी भी wall putty का बैग उठाकर देख लीजिए, उसका खुद का कहना है भैया कि नो प्राइमर का रिक्वायरमेंट बिफोर wall putty, यानी कि wall putty से पहले आपको प्राइमर लगाना का जरूरत नहीं। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप लोग wall putty से पहले वॉल प्राइमर करेंगे तो उसका मतलब जो putty का कॉस्ट है वो भी कम हो जाएगा। कैसे? क्योंकि दो कोट वॉल, सिर्फ एक कोट दोस्तों, दो कोट नहीं, एक कोट वॉल प्राइमर करने से काफ़ी हद तक आपका putty का खर्चा भी कम हो जाएगा और एक कोट प्राइमर करने से putty और प्राइमर का बीच में एक अच्छा मजबूती मिल जाएगा। I hope दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल से जानकारी मिल चुका होगा। फिर भी दोस्तों इस वीडियो से जुड़े अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो सीधे हमें कमेंट करना, आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे।